जब आपके पास कोई सब्जी ना हो और आपका मन बहुत ही थोड़ा चटपटा खाने का मन करता है और मुंह फीका फीका लग रहा है, तो ऐसे में आप मिर्ची का ये फ्राई बना सकते हैं। और मिर्ची का ये, आप इसे मिर्ची फ्राई कह लीजिए या अचार कह लीजिए या जो चाहे वो कह लीजिए, तो आप इसे बनाकर खा सकते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें मिर्ची का फ्राई बनाने के लिए हमने मिर्ची को क्या करना है, काट लेना है। मिर्ची को अच्छे से हमने धो के और पोंछ लिया था। पोंछने के बाद हमने काट लिया था और आप देख सकते हैं कढ़ाई में हमने जीरा को भून लिया था और जीरा भूनने के बाद हमने उसे ठंडा करके उसका बेलन की सहायता से उसे पीस लिया है। अब मिर्ची बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, कढ़ाई में तेल डालना है और तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें मिर्ची ऐड करेंगे। मिर्ची ऐड करने से पहले हमें ये चीज़ ध्यान देना है कि मिर्ची जो होती है ना वो बहुत ही झांस मारती है, तो उससे बचने के लिए हमें अपने मुंह में कपड़ा बांध लेना है। तो देखिए यहाँ पे तेल हमारा गर्म हो चुका था और मिर्ची को मैंने, मतलब मेरे पास मोटी वाली मिर्ची थी तो मैंने एक मिर्ची में 4 भाग किए थे। आपके पास मिर्ची जैसे हो आप उस हिसाब से मिर्ची को काट सकते हैं। और मिर्ची को काटने के बाद हमने तेल में डाल दिया है और इसी स्टेज पे हम इसमें थोड़ा सा नमक भी ऐड कर देंगे। नमक ऐड करने से क्या होगा ना, ये हमारी मोटी वाली अचार वाली मिर्ची थी तो इससे क्या होगा कि ये मिर्ची थोड़ी अच्छे से गल जाएगी और जो नमक है ना वो मिर्ची के अंदर तक पूरा बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। तो हमने नमक डाल दिया है और नमक डालने के बाद से मिर्ची को हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मिर्ची मेरी फ्राई हो रही है। हमें इसे ढकना नहीं है, आप बिल्कुल खुले में ही इसे पका सकते हैं क्योंकि मिर्ची को पकाने के लिए हमें ढकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो खुले में भी अच्छे से पक जाती है। और मिर्ची जब हमारी पक जाएगी ना तब हम, आप देख सकते हैं मिर्ची हमारी पक गई है। अब हम इसमें जो हमने जीरा भून के उसका पाउडर बनाया था बस हमें उसे ऐड कर लेना है। और इसके बाद हमें इसमें ऐड करना है थोड़ा सा, आपके पास अगर आमचूर पाउडर है तो आप वो ऐड कर सकते हैं, आमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस डाल सकते हैं। मेरे पास ये दोनों नहीं था तो मैंने इसमें क्या किया है, गांव की बनी हुई जो खटाई होती है ना, जो आम को सुखा के और मसाला डाल के बनाते हैं, उसका थोड़ा सा मसाला पड़ा हुआ था, वो भी मतलब एक आमचूर का काम करता है, तो मैंने इसमें वो ऐड कर दिया। और यकीन मानिए उसको ऐड करने के बाद ना इसका स्वाद जो है ना वो 2 गुना बढ़ गया है। और बस हमारी मिर्ची बनके तैयार है। आप इसे पूड़ी, पराठे, दाल चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और देखने में लग रही है ना एकदम यम्मी। तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और बना के बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो मिलते हैं एक अगली रेसिपी में। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।